नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। तो बिहार में एक बार फिर से नीतीश कुमार के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार बन गई है। Tejashwi यादव ने उप मुख्यमंत्री पद का शपथ ले लिया है और अब जो सबसे ज्यादा चर्चा है वो तो यही चल रहा है कि आखिरकार rjd से कौन-कौन मंत्री बनने जा रहे हैं, मंत्रियों की संख्या का क्या होगी और जात पात के समीकरण का कितना ख्याल रखा जा रहा है। देखिए, बिहार की राजनीति की बात होती है तो जातीय समीकरण की बात ना हो ऐसा नहीं हो सकता है। बिहार में तो टिकट भी जातीय समीकरण के आधार पर बंटते हैं, तो मंत्रिमंडल का गठन भी जातीय समीकरण को आधार बनाकर ही किया जाता है और इसमें किसी भी जाति का या समुदाय का प्रतिनिधित्व छूट न जाए, इसका पूरा ध्यान रखा जाता है। तो ऐसे में अब rjd जबकि सरकार में शामिल हो गई है तो मंत्रियों की संख्या को लेकर जो चर्चा चल रही है उसमें यह बताया जा रहा है कि 18 से 20 के बीच में यह संख्या हो सकती है, यानी कि महागठबंधन की सरकार में सबसे ज्यादा मंत्रियों की संख्या rjd की होगी। लेकिन सबसे ज्यादा सवाल इस बात को लेकर भी उठ रहे हैं, क्या rjd के तरफ से इस बार महागठबंधन की सरकार में कोई भूमिहार मंत्री बनने जा रहा है? देखिए, lalu yadav अब कोई भी जो गलती है वो नहीं करना चाहते। Tejashwi यादव किस प्रकार के नेता हैं ये भी आप जानते होंगे। पिछले दिनों जब भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच की बैठक बापू सभागार में हुई थी, पूरे बिहार भर से अलग-अलग जिलों से अलग-अलग जगहों से तमाम भूमिहार ब्राह्मण एकजुट हुए थे, तो उस मंच पर Tejashwi यादव पहुंचे थे और उन्होंने वहां पर इस बात का ऐलान किया था कि वो वोट मांगने नहीं आए हैं, वो विश्वास जीतने आए हैं। और आपको ये भी मालूम होगा कि हाल के समय में जिस प्रकार बिहार में 24 सीटों पर स्थानीय निकाय कोटे के 24 सीटों पर एमएलसी के चुनाव हुए, तो उसमें rjd ने 5 भूमिहारों को टिकट दिया था, जिसमें से 3 जीतकर विधान परिषद पहुंचे। और अब यही चर्चा है कि आखिरकार rjd भूमिहारों में से किसे मंत्री बनाने जा रही है। सबसे पहले आपको बता दें कि 3 एमएलसी Bhumihar rjd के पास हैं, लेकिन अगर बात करें विधायकों की कि क्या कोई भूमिहार विधायक भी rjd के पास है क्या, तो इसमें चेहरा नजर नहीं आता है, क्योंकि इकलौते rjd के भूमिहार विधायक थे अनंत सिंह, जिनकी विधायकी समाप्त हो गई है और अब मोकामा की सीट खाली है, वहां चुनाव होंगे। अनंत सिंह की पत्नी rjd के टिकट पर चुनाव लड़ सकती हैं, jdu rjd की वो साझी उम्मीदवार हो सकती हैं, तो ऐसे में वो अभी दूर की कौड़ी नजर आती है।
लेकिन अभी मंत्रिमंडल का गठन होगा तो rjd किस भूमिहार जनप्रतिनिधि को इस बार मंत्रिमंडल में शामिल कराएगी। देखिए, तीन एमएलसी जो चुनाव जीते उनमें सबसे पहले नाम आता है कार्तिकेय सिंह का। अनंत सिंह के बेहद खासम खास हैं और दिखाई भी देते देता है किस प्रकार से वो rjd के हर कार्यक्रम में भी मौजूद होते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा उनकी चर्चा इसलिए होती है क्योंकि वो अनंत सिंह के बेहद करीबी हैं। पटना से एमएलसी का वो चुनाव जीते। दूसरे हैं अजय कुमार सिंह। अजय कुमार सिंह मुंगेर से इस बार एमएलसी का चुनाव उन्होंने जीता है, जैसा कि आप जानते होंगे। और तीसरे हैं सौरभ कुमार। सौरभ कुमार पश्चिमी चंपारण से इस बार एमएलसी का चुनाव जीते हैं और विधान परिषद पहुंचे हैं। तो इन तीनों में से किसे आखिरकार Tejashwi यादव इस बार अपने मंत्रिमंडल में शामिल कराएंगे, यानी महागठबंधन के नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में शामिल कराएंगे rjd के कोटा से। तो देखिए, अजय सिंह की और चर्चा तो नहीं चल रही है, चर्चा कार्तिकेय सिंह और सौरभ कुमार के बीच की चल रही है, लेकिन जो खबरें निकलकर सामने आ रही हैं उसके अनुसार कार्तिकेय सिंह पर सौरभ कुमार की दावेदारी ज्यादा भारी पड़ गई है। सौरभ कुमार लालू प्रसाद यादव के परिवार से उनके बेहद पुराने रिश्ते रहे हैं, बेहद करीबी रहे हैं और एक और प्लस पॉइंट उनके साथ ये जाता है कि वो युवा हैं और Tejashwi यादव भी युवा हैं। तो ऐसे में इस बार महागठबंधन की जो सरकार बनी है नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में युवा चेहरे आपको ज़्यादा दिखाई दे सकते हैं और सौरभ कुमार के पास ये वाला जो प्लस पॉइंट है वो उनको फायदा पहुंचाते नजर आ रहा है। पश्चिम चंपारण से एमएलसी का चुनाव जीते युवा नेता तेज प्रताप यादव के साथ भी अच्छी करीबियां उनकी रही हैं। साथ ही साथ Tejashwi यादव हो, लालू प्रसाद यादव हो, राबड़ी देवी हो, सबके साथ उनके मधुर संबंध है और बहुत पुराने रिश्ते हैं, पैसे वाले हैं, एक बिजनेसमैन है, फर्नीचर का बिजनेस उनका चलता है। और यही कहा जा रहा है कि अगर भूमिहार से मंत्री किसी को बनाना है तो उसमें सौरभ कुमार की दावेदारी सबसे बड़ी नजर आती है, सबसे ज़्यादा नजर आती है। और जिस प्रकार से 18 से 20 मंत्री rjd के बनने जा रहे हैं तो उसमें यादव हो या ओबीसी के अलावा में ही अगर बात करें तो दूसरी जाति हो जिसमें अब मेहता समाज हो, कुशवाहा, इसके अलावा अगर बात करें दलित समाज हो या फिर मुस्लिम समुदाय हो, तो सभी को प्रतिनिधित्व देने की कोशिशें की जा रही हैं। कहा यह भी जा रहा है कि जो मंत्रियों की सूची है rjd की वो तैयार हो गई है और लालू प्रसाद यादव की भी उस पर मुहर लग गया है। तो ऐसे में वो जब औपचारिक तौर पर इसका ऐलान होगा rjd की तरफ से तब खुलकर सब कुछ सामने आ जाएगा। लेकिन फिलहाल जो खबर निकलकर सामने आ रही है उसके अनुसार कि Tejashwi यादव rjd के कोटे से सौरभ कुमार को इस बार मंत्रिमंडल में शामिल करा सकते हैं। अब देखते हैं आगे क्या कुछ होता है। शपथ तो ले ही लिए हैं तेज प्रताप यादव भी, इस बार फिर मंत्रिमंडल में वो शामिल होंगे। हालांकि कौन सा मंत्रालय उन्हें मिलेगा यह भी देखने वाली बात होगी। तमाम अपडेट Live Bihar आप तक पहुंचा रहा है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।